वेलकम टो कुकिंग सुकिंग विद प्रिया आज मैं आपको फ्रेंच फ्राइज लाना बताऊंगी जो कि बहुत आसान है घर पर हम इने बिल्कुल मार्केट इस्टैल जैसे बना सकते हैं बीच बीच में कुछ आपको मैं टिप्स भी दूंगी तो आप मेरा विड़ो पुरा ध्यान से देखें तो आईए वाना शुरू करते हैं रेंच फ्राइज बनाने के लिए हमें लाज साइच के आलू चाहिए तो मैंने यहाँ पर तीन बड़े साइच के आलू लिए हैं यह आलू हमें 9-3 लेने हैं इस तरह का छीलक आसानी से निकल जाए है आप देख सकते हैं यह देखें आसानी से छीलका निकल जाता है इस तरह हमें चेक करके ही आलू लेने है नोन इस्टार्ट सी आलू लेने से हमारी फ्रेंच प्राइज जो है बिल्कुल क्रिस्पी बनेगी अच्छी तरह ऐसे मैंने आलू को वोश कर लिया है अब नाइफ की मदद से हमें इसके चिलके उतारने है तो यहां पर मैं पीलर की मदद से इसको पील करूँगी इस तरह देखे आसानी से हो जाता है इस तरह हमें पील करना है इस तरह देखे मैंने इसको अच्छी तरह से पील कर लिया है अब इसको मैं कट करना बताऊंगी आपको दोनों साइड से हम इसको इस तरह कट करेंगे आप देख सकते हैं इस पार्ट को हम रिमूव कर देंगे ऐसा करने से जो है आलू की साइज बिल्कुल इक्वल होईगी चारो साइड से हमें इसको चोकोर करना है तो इस साइड भी हम इसको हलका सा रिमू करेंगे और इधर से भी हमें हलका सा इसको रिमू करना है अब मैं इसको कट करके दिखाती हूँ इस तरह हमें इसको कट करना है बड़ी आसानी से हो जाता है यह देखिए इस तरह, इसको हम कट करेंगे, ये देखी, कट करने का ये तरीका बहुती आसान है, अब इसको हम इस तरह लंबा-लंबा कट करेंगे, ये देखी, इस तरह हमें इक्वल साइज में करना है, देखे, बिल्कुल इक्वल साइज होनी चीए, इस तरह, आप देखे, सारे को मैंने अच्छी तरह से कट कर दिया है, बिल्कुल इक्वल साइज के है हमारे आलू, इस तरह हमें लंबी-लंबी स्ट्रिप्स कट करनी है, जो आलू हमने हटाया था, वो हम सबजी बनाने के चीए जड़ पानी है, सारे फ्रेंच फ्राइस काट में ठंडे पानी में रख दिया है, इसको हमें 20 मिनट तक इसी में रखे रखना है, तक जता कि एंच्छी तरह से चीड हो जा है, शाले आप उसे बी-लंबी कट कर सकते हैं, उससे असानी चीए हो जाता है, इसमेंग्य आ इसमें हम गरम पानी एट करेंगे, पूरा ठंडा पानी मैंने इसमें से निकाल लिया है, अब इसमें मैं गरम पानी एट करूंगी, और इसको हमें गरम पानी में 10 मिनट के लिए रखना है, ताकि यह अच्छी तरह से सेट हो जाए, 10 मिनट हो चुका है, अब हम गरम पानी निकाल लेंगे इसका, और इस तरह का आप ओई भी कीचन टोविल या नेपकिन ले सकते हैं, फ्रेंच प्राइस को हमें इसके उपर ड्राई करना है, इसके उपर हम फैला देंगे, इस तरह देके मैंने इस पे फैला दिया है, इसको अच्छी तरह से हमें ड्राई करना है, इस तरह हम इसको पॉंच देंके दबा दबा के, ताकि बिल्कुल ड्राई हो जाए, इस तरह दोनों साइड से हमें ड्राई करना है, फ्रेंच फ्राइस को मैंने अच्छी तरह से सु अच्छी तरह से हमें इसको mix करना है ऐसा करने से french fries बहुत क्रिस्पी बनेंगे अब आदा गंटा के लिए हम इने freezer में set होने के लिए रख देते हैं french fries को मैंने freezer से बाहर निकाल लिया है आप देख सकते हैं यह अच्छी तरह से set हो गए हैं अब इनको हमें fry करना है अब एक पेन पे हम तेल एड करेंगे और उसको हलका गरम करेंगे जदा तेज गरम नहीं करना है तेल हलका गरम हो गया है अब हम french fries को fry करेंगे और थोड़ थोड़े करके हम इसमें एड करेंगे जितने आएंगे हमें उतने ही ढालने हैं उर ओर फ्राइ बीच बीच में एक दो बार हमें इनको फूल फ्लेम पे भी चलाना है बिल्कुल golden brown होने तक हमें इनको पकाना है हाँ देखिए french fries बनकर हमारे तयार हो गए हैं इस देखिए इनको सिखने में ज़़दा टाइम नहीं लगता है 4-5 मिनिट के अंदर ये बनकर तयार हो गए हैं इसको अब मैं निकाल लेती हूँ इस तरह हम इसको निकालेंगे एक्ष्ट्रा जो तेल होगा वो नीचे निकल जाएगा इसी तरह बाकी बच्चे हुए french fries को भी मैंने fry कर लिया है इसको भी मैं निकाल लेती हूँ और इनको अब हम सर्व करेंगे पोटेटो फ्रेंच प्राइज बन कर तयार हो गया है अब इसमे नमक और काली मिर्च लगाँघी आप चाए तो पेरी पेरी भी लगा सकते हैं और एक बाह अच्छे तरह से इसको अब मीक्स कर देंगे फ्रेंच प्रैज बन कर तयार हो गये हैं खाने में बहुती टेस्ट लगते हैं, आप सोस के साथ इनने सारू कीजिए इक बात आपने नोट की होगी कि मैंने इसको एक बार फ्राई करके ही back बनाया है बहुत से लोग दो दो बार फ्राई करते हैं इन्हें बनाते समय हमें इतना ही ध्यान रखना है कि हमें जो आलू है वो बिल्कुल चिपस वाले लेने हैं बिल्कुल हमें नोन इस्टाड़ ची आलू चाहिए इसको बनाने के लिए इस बात का आप ध्यान रखें आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्स्राइब करें मेरी वीडियो को लाइक करें शेर करें और कमेंट करके बताएं कि आपके फ्रेंज फ्राइस कैसे बने हैं टेंक्यू फॉर वाचिन माई वीडियो